यदि आपका भी सपना है एयू, बीएचयू या देश की टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटी से LLB या BALLB करने का, तो आपको हमारे चैनल से जुड़ जाना चाहिए और सारी वीडियोस जो हमारे चैनल पर आपको LLB और BALLB की मिल रही हैं पूरा देखिएगा। और साथ ही साथ इन जो वीडियोस हमारे द्वारा प्रोवाइड की जा रही हैं इसमें से ये सुनिश्चित करिएगा कि आपको पहले से कितने प्रश्न आ रहे थे। ठीक है, हम यहाँ पर आपको 1000 बहुविकल्पी प्रश्नों की श्रृंखला लेकर आए हैं जो कि Legal Aptitude का है और Legal Aptitude आपके लिए टर्निंग पॉइंट होगा। और आपको यदि इन सारी वीडियोज का पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल scope360 पर जाकर वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हम आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न लाए हैं। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, पूरे प्रश्नों को लगाइए, कमेंट करिए कि हमको इतना पहले से पता था। ठीक है, और आपको वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दें कि वीडियो को लाइक करें और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्त में वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। ठीक, चलिए अब वीडियो की करते हैं शुरुआत। पहला प्रश्न हमारा यहाँ पर है कि भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों पर चर्चा की गई है। आपका जो भारतीय संविधान है उसके कौन से भाग में, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर है भाग एक, ऑप्शन बी यहाँ पर है भाग दो, ऑप्शन सी यहाँ पर है भाग तीन एंड ऑप्शन डी जो यहाँ पर है आपका भाग चार। तो इसमें से कौन सा भाग ऐसा है जिनमें मौलिक अधिकारों की क्या की गई है, चर्चा की गई है, ये बात आप सब लोग ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, ठीक है, इस प्रश्न का क्या होगा, सही जवाब हो जाएगा भाग तीन में जो है मौलिक अधिकारों की चर्चा की गई है, याद रखिएगा। ठीक, चलिए अगला देखते हैं। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसमें भी हमारे पास चार ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन रविन्द्रनाथ टैगोर, दूसरा ऑप्शन बंकिम चंद्र चटर्जी, तीसरा ऑप्शन सरदार वल्लभ भाई पटेल, चौथा ऑप्शन सरोजिनी नायडू। ठीक है, तो आप सबको पता होना चाहिए कि हमारा राष्ट्रीय जो गीत है वंदे मातरम, उसके रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। ठीक है, अगर रविन्द्रनाथ टैगोर की बात करें तो ये हमारे राष्ट्रगान के रचयिता हैं। ठीक, चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं जल्दी से। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय पंचांग, जो भारत का राष्ट्रीय पंचांग है वो आधारित है किस पर? शक संवत पर, कि ईस्वी सन पर, कि विक्रम संवत पर, सम, संवत पर, ठीक है, कि उपरोक्त सभी पर। तो इस प्रश्न का यहाँ पर हम सभी को जवाब देना होगा। ठीक है, तो भारत का जो राष्ट्रीय पंचांग है वो आपका शक संवत, ठीक है, इसी पर क्या है, आधारित है। इसका ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका क्या बन जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। ठीक, अगला है हमारा, भारत का राष्ट्रगान सर्वप्रथम 1912 में किस पत्रिका में प्रकाशित हुआ था? <clears throat> हमारे भारत का जो राष्ट्रगान है, ठीक है, जन गण मन अधिनायक जय है, ये 1912 में किस पत्रिका में प्रकाशित हुआ था? यहाँ पर हमारे पास जो है चार ऑप्शन है, जिसमें से सही ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, ठीक। ऑप्शन ए तत्वबोधिनी, ऑप्शन बी आपका संवाद कौमुदी, ऑप्शन सी आपका हंस एंड ऑप्शन डी आपका युगांतर, ठीक है। तो इसमें से कौन सा प्रश्न मतलब कि जवाब आपका सही हो जाएगा? तो ये जवाब आपका जो आ रहा है यहाँ पर सही, वो है तत्वबोधनी। क्या है आपका? तत्वबोधनी। इस प्रश्न का क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, भारत भारतीय संविधान में, ठीक है, संसद सदस्यों का विशेषाधिकार संबंधी प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? जो हमारा भारतीय संविधान है इसमें मतलब कि संसद सदस्यों का जो विशेषाधिकार संबंधी प्रावधान है ये किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ऑप्शन ए यहाँ पर हमारा है कनाडा, ऑप्शन बी यहाँ पर हमारा है इंग्लैंड, ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर है अमेरिका एंड ऑप्शन डी यहाँ पर है हमारा जो है ऑस्ट्रेलिया। तो इसमें से कौन सा जवाब आपका सही हो जाएगा? तो यहाँ पर जवाब आपका ऑस्ट्रेलिया सही हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया से लिया गया, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के किस किस अनुच्छेद में वित्त आयोग के गठन के बारे में प्रावधान किया गया है? भारतीय संविधान के किस मतलब अनुच्छेद में वित्त आयोग के गठन के बारे में प्रावधान किया गया है? तो ऑप्शन ए आपका है अनुच्छेद 370, ऑप्शन बी यहाँ पर है अनुच्छेद अनुच्छेद 280, ऑप्शन सी यहाँ पर है अनुच्छेद अनुच्छेद तीन तीन सौ अड़सठ एंड ऑप्शन डी यहाँ पर है अनुच्छेद 250, ठीक है। तो कौन सा सही जवाब हो जाएगा? अनुच्छेद 280 जो है ये आपके जो है वित्त आयोग गठन के बारे में प्रावधान इसी में किया गया है, अनुच्छेद 280, ठीक, अनुच्छेद अनुच्छेद 280। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, आपका जो सातवां प्रश्न है, ऐसा आ, कोई ऐसा साक्षी जो बोलने में असमर्थ है अपना साक्ष्य किस प्रकार दे सकता है? मतलब कोई साक्षी ऐसा हो जो बोल ना पाता हो तो वो अपना साक्ष्य किस प्रकार देगा? यहाँ पर इसमें चार ऑप्शन हमारे पास दिए गए हैं, ठीक है। पहला ऑप्शन लिखकर, दूसरा संकेत द्वारा, तीसरा चिन्हों द्वारा और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त जो है सभी द्वारा। तो आप सब लोग अपने से दिमाग लगाइए कि जो बोल नहीं सकता, ठीक है, तो वो जब अपना साक्ष्य देगा, अगर वो पढ़ा पढ़ा होगा तो वो लिख कर देगा और वो इशारे से संकेत करके भी मतलब कि साक्ष्य प्रस्तुत कर सकता है और चिन्ह के द्वारा भी साक्ष्य प्रस्तुत कर सकता है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब है वो आपका क्या हो जाएगा? इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा आपका उपरोक्त सभी, ठीक है। ध्यान दीजिए क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। बात समझ में आ रही है? तो इस प्रश्न में जो आपका सही जवाब हो जाएगा वो आपका हो जाएगा उपरोक्त सभी।
बात करेंगे आठवें प्रश्न की, तो यहाँ पर लिखा है किसी मामले में किसी तथ्य को साबित करने के लिए साक्षियों की संख्या कितनी होनी चाहिए। तो इसमें आपका ऑप्शन है पहला वाला कम से कम दो, दूसरा वाला ऑप्शन है यहाँ पर कम से कम चार, तीसरा वाला ऑप्शन है कम से कम तीन और चौथा वाला ऑप्शन है कोई विशिष्ट संख्या अपेक्षित नहीं है। ठीक, तो देखिए आप लोग ध्यान समझिए, कोई मामला अगर हुआ है तो उसको साबित करने के लिए एक व्यक्ति भी काफ़ी होता है और दस व्यक्ति भी काफ़ी नहीं हो सकते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर संख्या विशिष्ट, जो कोई संख्या विशिष्ट हो ऐसी कोई अपेक्षा नहीं होती है, इसलिए आपका जो है ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का क्या बन जाएगा, सही जवाब बन जाएगा। I hope कि आपको ये प्रश्न भी समझ में आ गया। ठीक, चलिए अगला देखते हैं। दंड प्रक्रिया संहिता 1973 का प्रवर्तन हुआ था। ऑप्शन ए एक अप्रैल 1974 से, ऑप्शन बी 11 अप्रैल 1974 से, ऑप्शन सी 5 जून 1973 से एंड ऑप्शन डी 5 मई 1973 से। ठीक है, तो ये हमारे कुछ ऑप्शन हैं जिसमें से जो है आपका ऑप्शन नंबर जो ए है ये आपका 1 अप्रैल 1974 से, ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। ठीक, चलिए अगला देखते हैं। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की किस धारा में स्वीकृति को परिभाषित किया गया है? ऑप्शन ए धारा 18, ऑप्शन बी धारा 17, ऑप्शन सी धारा 24 एंड ऑप्शन डी धारा 21। ठीक, तो इसमें से आपका कौन सा जवाब यहाँ पर सही हो जाएगा? तो यहाँ पर जो जवाब आपका सही हो जाएगा इस प्रश्न में वो आपका ऑप्शन नंबर बी धारा 17 है। क्या है? धारा 17। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं जल्दी से। तो 11 नंबर प्रश्न हमारे सामने है, कितनी प्रकार की चोटें घोर उपहित के अंतर्गत नहीं आती हैं? ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी आठ, ऑप्शन सी नौ एंड ऑप्शन डी जो है आपका दस। तो यहाँ पर आपके पास चार ऑप्शन है और कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही होगा ये हमको क्या करना है, बताना है। तो जो ये आपका ऑप्शन नंबर बी जो है, आठ प्रकार की चोटें जो हैं वो घोर उपहित के अंतर्गत नहीं आती हैं। अब इसका विवरण आपको legal Studies के बुक में ज़रूर मिल जाएगा। ठीक, अगला है, भारतीय दंड संहिता के किस धारा में बलात्संग के लिए दंड प्रावधान जो है किया गया है? तो इसमें हमारे पास यहाँ पर भी कई ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए धारा 375, ऑप्शन बी धारा 376 एंड ऑप्शन सी जो है धारा 377 और ऑप्शन डी जो है आपका धारा चार सौ सत्तानवे। तो यहाँ पर इतने मतलब कि हमारे पास जवाब हैं जिसमें से ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या हो जाएगा, धारा 376 क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। धारा 376 इसमें क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं जल्दी से। अगला प्रश्न हमारा यहाँ पर है तेरहवां नंबर प्रश्न कि दंड प्रक्रिया संहिता 1973 के अधीन जमानती अपराध से क्या अभिप्राय है, ठीक है, मतलब ऐसा कौन सा अपराध है जो जमानती अपराध बोला जाएगा, ठीक। तो इसमें हमारे पास कई ऑप्शन है जिसमें से आपका ऑप्शन नंबर सी जो है यही सही हो जाएगा, ठीक, दोनों लिखा है इसमें। तो दोनों का मतलब क्या, ऐसा अपराध जो प्रथम अनुसूची में जमानती अपराध के रूप में दर्शाया गया है वो, और दूसरा ऐसा अपराध जो तत्समय प्रवृत्ति किसी अन्य विधि द्वारा जमाना जमानती बनाया गया, मतलब जमानती शब्द अगर उसमें आ रहा है तो वो जो है उस इसके अंतर्गत आ जाएगा, ठीक। चलिए अगला नंबर देखते हैं, चौदहवां प्रश्न हम समझने की कोशिश करते हैं। तो चौदह नंबर प्रश्न है हमारा, पुलिस वारंट के बिना आ, कब गिरफ्तार कर सकती है? तो हमारे पास जो है चार ऑप्शन यहाँ पर भी हैं। पहला, जब कोई पुलिस अधिकारी की उपस्थिति में संज्ञेय अपराध करता है। दूसरा, जिसने सात वर्ष के कारावास से दंडनीय कोई अपराध किया है और उसके विरुद्ध युक्तियुक्त परिवारवाद की गई है। और तीसरा जो है, ऐसा व्यक्ति जिसकी गिरफ्तारी अपराध के समुचित अन्वेषण के लिए आवश्यक है। और चौथा जो है उपरोक्त सभी। तो जो ये तीन मामले हैं, अगर ये तीन मामले होते हैं यहाँ पर जो भी दिखाए गए हैं, अगर ऐसा कभी भी होता है तो पुलिस बिना बिना वारंट के आपको गिरफ्तार कर सकता है। यह बात आप सभी लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।